Hello everyone, welcome back to Organised Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं directorate of education GNCT of Delhi की तरफ से जो मिशन मैथमेटिक्स है क्लास टेन के लिए, उसकी चार जनवरी 2023 का क्वेश्चन ऑफ द डे। तो क्या क्वेश्चन हमें दिया गया है? The first and the last term of an AP are 17 and 350 respectively. एक AP है, उसकी जो फर्स्ट टर्म हमें पता है ए से डिनोट करते हैं वो है सत्रह, और जो लास्ट टर्म है यानी कि ए एन से डिनोट करते हैं उसको वो है थ्री फिफ्टी। ठीक है। If the common difference is nine, अब कॉमन डिफरेंस जो है आ, सारी टर्म्स में वो कितना है, डी यानी कि नाइन है। Find the sum of all the terms of the AP. तो अब हमें सम बताना है, ये जो एपी बनेगी हमारे पास इसमें जितनी भी टर्म्स होंगी उनका हमें क्या बताना है, सम सबका। ठीक है, तो देखते हैं इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखो इस क्वेश्चन के लिए हमें निकालना सम। तो sum of first n terms of AP बोला गया है हमें। तो जो फर्स्ट एन टर्म्स होती हैं एपी की, उनका सम का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, S N is equal to N by two into two A plus N minus one into D. अब यहाँ पे हमें हर चीज़ का पता है कि क्या होता है। एस एन से हम डिनोट करेंगे एन टर्म्स के सम को। एन होते हमारे पास जो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स होंगी हमारी एपी में, ए हो जाएगी हमारी फर्स्ट टर्म और डी हो जाएगा हमारा जो कॉमन डिफरेंस है। लेकिन अब उसमें इसमें हमें पता है, इस फॉर्मूले में हमें ए भी पता है डी भी, लेकिन ये जो एन है यानी कि टोटल नंबर ऑफ टर्म्स है ये नहीं पता है। तो इसके लिए भी हम क्या करेंगे, पहले इस एन की वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे। अब उसको हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, पहले हम लिख लेते हैं फर्स्ट टर्म ए कितनी दी हुई है हमें seventeen, last term A N कितनी दी गई है थ्री फिफ्टी और कॉमन डिफरेंस डी कितना दिया गया नाइन। अब हमें पता है जो एनथ टर्म है यानी कि एन निकालना है हमें। अब nth term of AP का फॉर्मूला भी हमें पता है, वो क्या होता है, A N is equal to A plus N minus one into D. अब यहाँ पे हमें इसकी वैल्यू पता है, इसकी पता है, इसकी पता है, तो यहाँ से हम एन की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, सिंपली हमने यहाँ पे वैल्यूज पुट करी। ए एन की जगह पे क्या है, लास्ट टर्म यानी कि three fifty is equal to A यानी कि first term seventeen plus N minus one as it is लिख दिया, इंटू डी कितना है हमारा नाइन। अब इसको जब हमने सॉल्व किया तो हमारे पास एन जो है वो हमारा कितना आ गया, एन आ जाता है हमारा थर्टी एट। ठीक है, जब इसको हमने क्रॉस मल्टीप्लाई किया या प्लस वाले टर्म को इधर लेकर जाएंगे तो माइनस किया, तो इससे हमारी एन की वैल्यू आ जाती है थर्टी एट। ठीक है, अब हमें पता है sum of n terms of A P, अभी हमने ऊपर भी पढ़ा था कि S n is equal to n by two into A plus A N. अब यहाँ पे हमें इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। ये आ चुका है हमारे पास एन थर्टी एट, ए हमें दिया हुआ है फर्स्ट टर्म और ए एन लास्ट टर्म हमें दी गई है। तो सिंपली हम इसकी जो वैल्यू है वो निकाल लेंगे। तो S thirty eight, S N यानी कि S thirty eight N thirty eight आया है, इसलिए इज़ इक्वल टू एन की जगह पे यहाँ पे थर्टी एट अपॉन टू, यहाँ ए की जगह पे seventeen plus A N last term की जगह पे थ्री फिफ्टी। अब इसको जब हमने सॉल्व किया तो ये सॉल्व करने पे सिक्स नाइन सेवन थ्री हमारे पास आ जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से जो है ये हमारे पास आ जाएगा। सम ऑफ टर्म्स हम इस तरीके से लिख सकते हैं कि sum of terms of this A P is six nine seven three. तो इस तरीके से ये क्वेश्चन जो है हम सॉल्व कर सकते हैं। तो आशा है कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, इसका सॉल्यूशन समझ में आया होगा, ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।